नमस्कार, DV News में आपका स्वागत है। samajwadi party के मुखिया और उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री Akhilesh Yadav ने मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव के दौरान चुनाव प्रचार करते हुए अपने प्रत्याशियों की जीत को लेकर भले ही बड़े-बड़े दावे किए थे, लेकिन Chambal के भिंड जिले में Akhilesh Yadav के प्रत्याशियों की जमानत तक नहीं बच सकी। जी हां, बता दें भिंड जिले की तीन विधानसभा सीटों पर चुनाव मैदान में उतरे samajwadi party के प्रत्याशियों की जमानत ही जब्त हो गई, जबकि Akhilesh Yadav खुद भिंड जिले में अपने प्रत्याशियों के लिए वोट मांगने पहुंचे थे। दरअसल samajwadi party ने इस बार हुए मध्य प्रदेश के विधानसभा चुनाव में अपनी ताल ठोकी थी और Akhilesh Yadav ने मध्य प्रदेश की चौहत्तर विधानसभा सीटों पर अपने प्रत्याशी भी चुनाव मैदान में उतार दिए थे। चार प्रत्याशियों के पर्चे निरस्त हो जाने के बाद सत्तर प्रत्याशी चुनाव मैदान में उतरे थे, लेकिन samajwadi party का जादू पूरे मध्य प्रदेश में बेअसर रहा। samajwadi party एक भी सीट हासिल नहीं कर सकी। बता दें कि samajwadi party के प्रत्याशियों की सबसे बुरी हालत भिंड जिले में देखने को मिली, जहां उसके प्रत्याशियों की जमानत तक जब्त हो गई। अटेर विधानसभा में बीजेपी से बगावत करके मुन्ना सिंह भदौरिया ने samajwadi party में शामिल होकर चुनाव लड़ा था। samajwadi party के टिकट पर चुनाव लड़ने वाले मुन्ना सिंह भदौरिया के लिए वोट मांगने Akhilesh Yadav खुद भिंड पहुंचे थे और यहां उन्होंने अपने पार्टी के प्रत्याशी के लिए वोट मांगे, लेकिन मुन्ना सिंह भदौरिया को महज एक हजार दो सौ अट्ठासी वोट ही मिल पाए और इस तरह samajwadi party के प्रत्याशी की जमानत जब्त हो गई।